तो आज के इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं दोस्त कि बहुत सारे लोगों का सवाल है कि एडसेंस अप्रूवल के लिए कितना Views चाहिए, ठीक है, जिससे कि एडसेंस अप्रूवल मिल सके। और एक सवाल और भी होता है जैसे कि क्लिक, क्योंकि पिछले वीडियो में कमेंट आया था, उसमें दिखाया था हमने गूगल सर्च कंसोल को, तो उसमें बताया था उस भाई ने कि कितना क्लिक होना चाहिए। मतलब बात तो वही आ गई कि एडसेंस अप्रूवल के लिए कितना Views होना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं इसी चीज का जानकारी देने वाला हूं, जिससे कि आपको भी 100% एडसेंस अप्रूवल मिल जाएगा और आप लोग भी पैसे कमा सको। तो चलिए दोस्त, अगर ये जानकारी सही लगे तो कर देना है इस वीडियो को Like. अब आपसे ज्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू। तो सबसे पहले आपको बता दूं दोस्त कि देखो, कोई भी लोग जो है ब्लॉगिंग करते हैं तो सभी का मकसद एक ही है कि वो जो है एडसेंस अप्रूवल लेके पैसे कमा सके। लेकिन दोस्तों उन्हें जो है एडसेंस अप्रूवल लेने में बहुत ही ज्यादा दिक्कत हो जाती है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम हो जाती है यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको एक बात मैं बता दूं, देखो किसी भी प्रकार का वेबसाइट हो, ठीक है, और एडसेंस अप्रूवल भी मिला हुआ है तो सही से ऐड जो है सेटअप होना चाहिए, ठीक है, कुछ भी हो वो सही से होना चाहिए। मतलब देखो, अगर यहाँ पे तो वैसे ब्लॉगर की बात मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, वैसे ब्लॉगर पे भी ट्रैफिक आता है, Views आता है, एडसेंस अप्रूवल भी मिलता है, सब कुछ होता है। लेकिन दोस्त यहाँ पे जो है आपको बता दूं, देखो WordPress का कहीं ना कहीं आपने नाम सुना होगा, ठीक है, और WordPress में जो है एक जनरेट प्रेस थीम जो है होता है, उसका भी नाम आपने सुना होगा। इस वेबसाइट पे देखो जनरेट प्रेस थीम लगा हुआ है और यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, कि यहाँ पे जो है फुटर क्रेडिट जो भी है चेंज है, privacy policy, contact us, about us, सब कुछ लगा हुआ है, ठीक है, और पूरा फुल कस्टमाइज वेबसाइट है। अगर मैं इस पोस्ट को ओपन करूंगा तो देखो दोस्त यहाँ पे जो है कितना जो है फास्ट लोड ये होता है, ठीक है। कारण यही है कि ब्लॉगर का वेबसाइट जो है क्या है कि एडसेंस अप्रूव भी हो जाता है, लेकिन उस पे होता क्या है कि अर्निंग जो है सही से नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि वहां पे जो है एड्स जो है फास्ट लोड नहीं होता है। और दूसरी बात जो है होता क्या है, जैसे कि अगर आपके वेबसाइट पे ट्रैफिक कम आ रहा है तो देखना अपने वेबसाइट को चेक करके, ठीक है, कि आपके वेबसाइट का स्पीड क्या है। और जब आप अपने वेबसाइट को ओपन करते हो तो वहां पे जो है क्या है, कितना देर में ओपन होता है। दोस्तों बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती है, लेकिन खैर छोड़ो, बात ये है कि अगर किसी का बजट नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, वो क्या करेगा, ब्लॉगर पे ही काम करेगा, क्योंकि ब्लॉगर तो फ्री है, ठीक है। लेकिन जिन लोगों का बजट है दोस्तों, उन लोगों के बारे में आपको बता देता हूँ। देखो अगर आप चाहते हो, ठीक है, इन्वेस्ट करना, तो आप लोग जो है WordPress का वेबसाइट लो, जिससे कि आपका जो वेबसाइट है वो फास्ट लोड होगा। और यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, देखो एड नेटवर्क चाहे कोई सा भी हो, लेकिन आपके वेबसाइट पे ट्रैफिक आना चाहिए और ट्रैफिक लाने के लिए सबसे पहले दो तीन चीज जरूरी होती है, जैसे कि आपका वेबसाइट जो है फुल कस्टमाइज होना चाहिए और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपका वेबसाइट जो है फास्ट लोड होना चाहिए, ठीक है, जिससे कि आपका जो वेबसाइट है फास्ट लोड होगा तो यूजर को जो है तुरंत के तुरंत आर्टिकल दिखेगा, ठीक है, आर्टिकल दिखेगा। उसके बाद होगा क्या कि जो भी ऐड होता है इसके अंदर में वो फास्ट लोड होगा, ठीक है, तो यूजर के सामने में जो आर्टिकल भी फास्ट लोड होगा और उसके बाद जो है ऐड भी दिखेगा। तो इस पे जो है क्लिक होगी, अगर ऐड दिखेगा ही नहीं तो क्लिक कैसे होगी। तो दोस्तों यहाँ पे जो है मैं पूरा फुल जो है कस्टमाइज कर रखा हूँ इस वेबसाइट को, देख सकते हो यहाँ पे जो है कितना तेजी से जो है फास्ट लोड हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे आपको बता दिया हूँ। तो यहाँ पे जो है एक ऐड देख सकते हो, यहाँ पे भी जो है एक ऐड देख सकते हो, यहाँ पे भी एक ऐड देख सकते हो और ये जो है एड्स टेरा का ऐड लगा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे भी देख सकते हो, यहाँ पे भी देख सकते हो। पूरा जो है मैं ऐड सेटअप कर रखा हूँ, पूरा यानी वेबसाइट को कस्टमाइज कर रखा हूँ, ऐड भी सेटअप कर रखा हूँ। दोस्तों अगर आप लोगों को ये वेबसाइट चाहिए इसी प्रकार का वेबसाइट, तो दोस्तों आप लोगों को मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे टेंशन नहीं लेना है, आपको पहले पैसे नहीं देना है, ठीक है। पहले फ्यूचर इसका समझ लो। जैसे कि सभी लोगों का सपना होता है कि मेरा भी वेबसाइट WordPress पे हो। अगर दोस्तों आप लोग इन्वेस्ट करना चाहते हो तो WordPress का वेबसाइट ले सकते हो, क्योंकि WordPress का वेबसाइट जो है सुपर फास्ट है। अगर आप लोग जो है अर्निंग करना चाहते हो तो WordPress ही एक ऐसा जरिया है ब्लॉगिंग के लिए जिसपे आप अर्निंग कर सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही फास्ट है, ठीक है। और यहाँ पे जो है आपको ऐड भी सेटअप करके दिया जाएगा, यानी पूरा फुल सेटिंग फुल कस्टमाइज भी दिया जाएगा, ठीक है। और आप लोग सोचते होंगे कि एड्स टेरा से जो है अर्निंग होती है कि नहीं होती है, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो कि दस डॉलर जो है पूरा होने वाला है, ठीक है, दस डॉलर आप लोगों को पूरा फुल कस्टमाइज वेबसाइट मिलेगा। स्क्रीन पे देख सकते हो मेरा व्हाट्सएप कॉन्टेक्ट, इस पे आप जो है कांटेक्ट कर सकते हो और आपको जो है वेबसाइट मिल जाएगा, ठीक है। और क्रिएट करने के बाद ही आप लोगों को पैसे देना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि पहले आपको पेमेंट करना है, वेबसाइट क्रिएट करने से पहले पेमेंट नहीं करना है। वेबसाइट क्रिएट हो जाएगा, आपको वेबसाइट मिल जाएगा, उसके बाद ही जो है आपको पेमेंट करना है, ठीक है। तो स्क्रीन पे जो है मेरा व्हाट्सएप कॉन्टेक्ट है, इस पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। बाकी चलिए दोस्त बढ़ते हैं आगे। देखो यहाँ पे जो है दोस्त आपको क्या बताऊं, देखो एडसेंस अप्रूवल तो मिला हुआ है, लेकिन ये भी वेबसाइट मेरा WordPress पे ही है, ठीक है। अगर ऐसा रहता तो मैं अपना वेबसाइट को ब्लॉगर पे रखता, लेकिन चलो जिन लोगों का बजट नहीं है वो लोग ब्लॉगर पे है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी ब्लॉगर पे भी एडसेंस अप्रूवल मिलता है, उस पे भी ट्रैफिक आता है, सब काम होता है ब्लॉगर पे, ठीक है। लेकिन ये है कि थोड़ा सा स्लो है।
चलिए दोस्त, यहाँ पे जो है अगर एडसेंस अप्रूवल की हम बात करें, ठीक है, देख सकते हो मेरे वेबसाइट पे भी एडसेंस अप्रूवल मिला हुआ है, लेकिन बहुत मुश्किल से मिलता है एडसेंस अप्रूवल। बाकी जो है अर्निंग करने के लिए कोई सा भी एड नेटवर्क हो, बस ट्रैफिक जो है वेबसाइट पे आना चाहिए, ठीक है, अर्निंग आपकी होगी ही होगी। तो यहाँ पे एडसेंस अप्रूवल के लिए सिंपल सी सवाल है, एक ही है कि आप लोगों को एडसेंस अप्रूवल लेना है तो यहाँ पे सबसे पहले जो है देखो ट्रैफिक भी जरूरी है, ठीक है, Views भी जरूरी है, ठीक है, क्लिक भी जरूरी है। लेकिन इससे पहले जो है आपको जो है कुछ यूनिक पोस्ट भी लिखना पड़ता है, जो कि 30 पोस्ट लिखना पड़ता है। उसके बाद जो है आपको करना क्या होता है कि अपने वेबसाइट को जो है अच्छे से कस्टमाइज करना पड़ता है और उसके बाद आपको अपने वेबसाइट को गूगल सर्च कंसोल में जो है ऐड करना पड़ता है। उसके बाद जो है दोस्त यहाँ पे जो है क्या है कि आपके वेबसाइट पे 5000 जो है ना ट्रैफिक जो है पूरा होना चाहिए। जब आप अपने वेबसाइट के अंदर में जाओगे, ठीक है, आपको बता देता हूँ, जब आप अपने ब्लॉग वेबसाइट को ओपन करोगे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आपको बता देता हूँ, जैसे कि ये मेरा वेबसाइट है और उसके बाद जो है यहाँ जो है क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद जो है दोस्त यहाँ पे जो है जैसे कि मैं यहाँ पे देख सकते हो टोटल जो है आपका 5000 ट्रैफिक होना चाहिए, ठीक है, 5000 जो है टोटल आपका ट्रैफिक होना चाहिए। वैसे यहाँ पे एक लाख चौसठ हजार तीन सौ पाँच ट्रैफिक है। तो दोस्तों इतना जो है आपका होना चाहिए, बस यही चार काम करना होता है, बाकी कोई बड़ी बात नहीं है एडसेंस अप्रूवल के लिए। एडसेंस अप्रूवल आपको मिल जाएगा जब आपका वेबसाइट सही होगा तो। और पहली बात, जब पैसे ही कमाना है, जब अर्निंग ही करना है, तो दोस्तों यहाँ पे जो है एडसेंस जो है ना एक हवा बन चुका है, ठीक है, आपको बता दिया हूँ, एडसेंस जो है बहुत ही हवा बन चुका है। यहाँ पे आपको बता दूं, बहुत सारे लोग जो है अब क्या हो रहा है कि जो यहाँ पे एड्स टेरा का एड लगा हुआ है इसी को यूज कर रहा है, ठीक है, इसी को यूज कर रहा है, लेकिन यहाँ पे WordPress पे यूज कर रहा है, क्योंकि ब्लॉगर पे तो सही से एड शो होता ही नहीं है, आपको बता दिया हूँ। यहाँ पे जो एक एडवांस एड मैं लगा दिया हूँ, देख सकते हो, जो कि ब्लॉगर पे इस प्रकार का एड लग ही नहीं सकता है, ठीक है, देख सकते हो ये वाला जो एड है मैं प्लगइन के जरिए लगाया हूँ, ठीक है, यहाँ पे इसे जो है कट भी किया जा सकता है। जैसे कि अगर कोई भी आर्टिकल पढ़ने के लिए आएगा तो इस पे जब तक क्लिक नहीं करेगा तब तक क्या होगा कि पढ़ नहीं पाएगा, बाकी इसे कट भी कर सकता है। देख सकते हो पूरा जो है एड सेटअप करके आपको वेबसाइट मिलेगा। स्क्रीन पे आप देख सकते हो मेरा व्हाट्सअप कॉन्टेक्ट, इस पे जो है आपको कॉन्टेक्ट करना है और पहले पैसे नहीं देना है, वेबसाइट क्रिएट होने के बाद ही आपको पैसे देना है। तो चलिए दोस्त, यहाँ पे जो भी बात थी एडसेंस अप्रूवल के लिए आपको बता दिया हूँ। देखो कुछ यहाँ पे जादू मंत्र है नहीं, बस सिंपल है, आपको जो बताया हूँ वही काम करना पड़ेगा। और मुझे भी इसी प्रकार से एडसेंस अप्रूवल मिला है और भी लोगों को इसी प्रकार से एडसेंस अप्रूवल मिलता है। अब ऐसा तो कोई तरीका है नहीं जिससे कि एडसेंस अप्रूवल मिल जाएगा। तो देखो गूगल एडसेंस का अप्रूवल लेने के लिए गूगल एडसेंस के रूल को फॉलो करना पड़ेगा। तो जो रूल है वो आपको बता दिया हूँ, अब इससे हटके कोई रूल है ही नहीं, ठीक है, जो कि आपको बताऊंगा। तो चलिए यही जानकारी आपको देना था। अगर ये जानकारी सही लगा होगा तो इस वीडियो को कर देना है Like, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर देना है Subscribe. Subscribe करने से ये फायदा होगा कि आगे इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका जानकारी आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।